रोसड़ा थाना क्षेत्र के पबरा निवासी एक युवक दुल्हा बनकर पूरे जोश और उत्साह के साथ बारात लेकर विभूतिपुर गांव पहुंचा, लेकिन जब शादी की रस्में शुरू होने लगी तभी एक चौंकाने वाली घटना ने माहौल को अचानक बदल दिया। शुक्रवार की देर रात पबरा से बारात लड़की के दरवाजे पर पहुंचते ही दुल्हन बहाने बनाकर अपने प्रेमी संग भाग निकली। ग्रामीणों ने सामाजिक प्रतिष्ठा बचाने के ख्याल से लापता दुल्हन की छोटी बहन से दूल्हे की शादी रचा दी। इसके बाद बारात सहित दूल्हा दुल्हन को विदा किया गया। मामला शुक्रवार की है। बता दें कि दूल्हे की बारात जैसे ही उसके घर पहुंची, दुल्हन अपने प्रेमी के साथ भाग गई, जिसके बाद दूल्हे ने अपनी इज्जत बचाने के लिए उसकी छोटी बहन से शादी कर ली। इसके बाद नवविवाहिता और बारात को विदा कर दिया गया। उक्त हादसे की जानकारी स्थानीय लोगों ने स्थानीय पुलिस को दी। विभूतिपुर थाने की पुलिस ने लापता लड़की को हिरासत में लेकर थाना लेकर आई और पूछताछ शुरू कर दी है। घटना के संबंध में बताया जाता है कि विभूतिपुर थाना क्षेत्र के एक गांव में शुक्रवार की रात रोसड़ा थाना क्षेत्र के पबरा गांव से बारात आनी थी। दुल्हन के परिवार ने रात में ही पारंपरिक रीति रिवाज के साथ शादी की सभी जरूरतें तैयारी पूरी कर ली थी, लेकिन दूल्हे के बारात लेकर आने की खबर मिलते ही दुल्हन ने बाथरूम जाने के बहाना बनाकर घर से भाग गई। यह बात पूरे क्षेत्र में आग की तरह फैल गई है और पूरे क्षेत्र में चर्चा का विषय बना हुआ है।
क्या मामला हुआ है?
हमारी भतीजी के कल शादी था, शादी कल था और 11 बज के कुछ मिनट में यहाँ से निकल गई। और लड़का मनीष कुमार पासवान है, लड़का के पिताजी का नाम है राजकुमार पासवान। और मनीष कुमार पासवान उसको फुसला पुन्हा के लेके फरार हो गया। और कल उसी का शादी था लड़की को, कल उसका शादी नहीं हो पाया। लास्ट में हम लोग समाज सब मिलकर उसी लड़की के बहन, छोटी बहन के साथ,
शादी नहीं हुई।
उसी लड़की को छोटी बहन के साथ हम लोग शादी करवाए सब समाज सब मिलकर। उसके बाद आज अचानक वो लड़का मनीष कुमार और उसका फुआ का लड़का यहाँ लड़की को लाया गया है और यहाँ छोड़ के चला गया। तो हम लोग समाज सब एक हो गए।
मतलब बड़ी बहन की शादी लगी हुई थी कहीं कोई गांव में, बाराती आने वाला था 21 तारीख को रात में।
लगी हुई थी, हाँ, कल आने वाला था 21 तारीख को जी।
इसी दरमियान जो है 11 बजे वो लड़की जिसकी शादी होने वाली थी गांव के पड़ोसी के साथ वो भाग जाती है।
फरार, हाँ,
भागने के बाद वो लड़का फिर जो है सुबह में उस लड़की को दे जाता है।
रिटर्न कर गया।
कौन लेके आता है?
मनीष कुमार और संदीप कुमार लेके आया, हाँ, और मनीष कुमार दोनों था।
संदीप कुमार लेके आया। कौन लगेगा उसका लड़का का?
लड़का का वो फुआ का लड़का है, फुआ का भाई, फुफेरा भाई है।
अच्छा, फुफेरा भाई है।
हाँ,
लड़का और लड़की के घर की कितने दूरी होगी?
लगभग कितना 300 मीटर का दूरी होता है, 200, हाँ, 100, हाँ 200 मीटर, 200 मीटर का दूरी है।
100 मीटर, 100 मीटर।
200 मीटर की दूरी है।
हाँ
अच्छा, इससे पहले आपको लोगों को ये जानकारी नहीं थी कि उसका किसी के साथ चक्कर है या कोई चीज़ है?
नहीं नहीं, हम लोग ये सब बात नहीं जानते जी नहीं।
कोई जानकारी नहीं, कोई भनक नहीं। कौन फोन की थी? लड़की फोन की थी।
लड़के फ़ोन किए थे, लड़के से हम बात किए लगभग 8 बजे रात में। लड़के को हम बोले कि जो बेटा अभी भी तुम्हारे पास समय है, 2-3 घंटा अभी भी है, तुम रिटर्न आ जाओ, हम लोग का पगड़ी तुम रख लो, इज्जत बचा लो।
अच्छा, भागी कब थी?
11:30 बजे के हम सब दिन में जी दिन में 21 तारीख को दिन में सुबह में 11:30 बजे भागी है और 8 8:30 बजे रात में वो हमको फ़ोन किए थे।
दिन में भागी थी। रात में शादी था, दिन में भाग गई, सुबह में भाग गई थी।
मतलब हमको नहीं, वो अपने भाई को फ़ोन किए थे।
हाँ।
भाई को मम्मी से बात कर रही थी तो वो हमको बोला कि जैसे जैसे बात है देखिए लड़की फ़ोन की है, हम उससे बात किए तो हमको बोले कि हम रोसड़ा में हैं, रोसड़ा में है। तो हम उसको बोले कि बाबू तुम अगर रोसड़ा में हो तो अभी भी तुम्हारे पास समय है, 2-3 घंटा तुम आ जाओ, या नहीं तो हम बोलो हम आते हैं, अगर तुमको दहशत है तो हम 5 आदमी से आते हैं, 10 आदमी से आते हैं।
हम्म
और जिसके यहाँ ये थी उनसे भी हम बात किए जी सर आपको अगर डॉट अगर बुझाता है तो हमको कहिए हम 5 आदमी के साथ आते हैं, नहीं तो हमको आप अकेले बुलाइए, क्योंकि अभी मेरे पास 2-3 घंटा समय है, बराती तो 11 बजे के बाद ही आता है, 10-11 बजे के बाद आता है।
हम्म।
ये बोले कि नहीं हम नहीं आएंगे, हमको मनीष कुमार बोला है जो तुमसे हम शादी करेंगे, तुम शादी मत करो।
अच्छा, एक चीज बताइए, लड़की अकेले भागी थी कि या उसके साथ अकेले भाग गई थी?
अकेले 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 जी, यहाँ से यहाँ
यहाँ से अकेले भाग गई थी, लेकिन उस लड़का जो जिसपे आप लड़का जिसपे मतलब आप आरोप लगा रहे हैं, वो लड़का था साथ में था?
जी नहीं, यहाँ से अकेले भागी है, लेकिन मान लीजिए यहाँ से रोड पर जाने के बाद वो साथ में हो गया होगा, या चाहे मान लीजिए कोनो रिलेशन में शिफ्ट हो गया होगा। यहाँ से लड़की अकेले गई है।
मतलब लड़की के मुंह से ही आप ये बात सुने हैं कि वो लड़का हमको बोला है कि हम शादी करेंगे, ये बात था।
हाँ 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 जी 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 जी।
अच्छा, इसमें आवेदन दिए आप थाना में?
आवेदन दिए और गए वहाँ आवेदन लेके, तो थाना महोदय नहीं रिसीव किए और हम लोग को ही डांट के भगा दिए, भागो नहीं तो लाठी डंडा मारेंगे।
मतलब थाना अध्यक्ष तो नहीं है अभी, अभी नहीं है वो, मतलब पुलिस कोई स्टाफ वगैरह कोई थे।
हाँ नहीं, हम उनको नहीं पहचानते हैं, कोई भी स्टाफ थे जी, कोई भी स्टाफ।
अच्छा, क्या चाह रहे थे, जो किस टाइप का आवेदन लेके दिए थे, क्या मतलब था?
हम लोग यही चाह रहे थे सर कि जो मान लीजिए कि जब हम लोग को प्रतिष्ठा तो डूबिए गया, अब हम उसको रख क्या करेंगे लड़की को, हम तो अपने घर में रखेंगे नहीं। लड़की जहाँ रात गुजारी है वहीं सब दिन गुजारेगी, जिसके साथ रात गुजारी है उसी के साथ वो अपना रहे, खुशी यही है हम लोग को।
ये लड़की कबूल की है कि वो किसी के साथ मतलब रही है रात में?
हाँ रात में वो लड़का था मनीष कुमार, उसके साथ जी रात में था।
बोलिए। तो साथ में था।
अब आप लोग चाहते हैं कि जो लड़का लेके गया है या जिसके लिए गया है तो उसी के साथ वो अपना शादी कर ले या कुछ भी कर ले, उसका परिवार अपना रखे, उसी के साथ है।
हाँ, जिसके साथ, हाँ जी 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 जीना मरना वो उसी के साथ। हाँ जी,
मतलब उसका परिवार राजी है?
उसका परिवार राजी नहीं है।
क्या हुआ परिवार?
लड़के को यहाँ लाके छोड़ दिया गया था, लेकिन हम लोग समाज सब है, सभी समाज मिल के गए जो तुमको यहाँ कोई ज़रूरत नहीं है, तुम रात में भाग गई तो तुम यहाँ नहीं रहेगी, तुम जहाँ थी वहीं तुम जाओ। फिर यहाँ से लड़की गई उसके यहाँ, तो वहाँ से उतर छेबिया और लेके आया, लाठी डंडा लेके लड़की को मारबो किया लाठी डंडा से, समझे। और हम लोग गए तो वो बोला लड़का के बाप, मैंने इसको बाप बोला, कोई मादर चोद बेटी जो समाज नहीं आएगा मेरे दरवाज़ा पर। तो मान लीजिए हम सब समाज गए थे, जात प्रजात सब गए थे वहाँ पर, चूँकि घटना प्रिय घट गया था तो सब समाज हम लोग को साथ है, चाहे जात हो प्रजात हो जो भी व्यक्ति हो।
अभी क्या चाह रहे हैं आप लोग?
अभी हम लोग मान लीजिए वही चाह रहे हैं कि जो इमेज तो मेरा डूब गया, अब जो हम वो लड़की को जो रखेंगे अपने घर में तो हमको सब गांव समाज के आदमी क्या कहेगा।
अभी लड़की कहाँ है?
लड़की अभी थाने पर है, लड़की को रिसीव कर लिया।
मतलब रिसीव कर लिया है।
जी जी।